नमस्कार डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे जो भी हमारे बीए फ़र्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर के छात्र हैं, जिनका सब्जेक्ट economics यानी कि अर्थशास्त्र है, उनके लिए वीडियो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज की इस वीडियो में बात करेंगे most important question and answer के बारे में economics यानी अर्थशास्त्र के। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा। ये सारे क्वेश्चन पिछले सालों में कई बार रिपीटेड हैं और आपके एग्जामिनेशन के लिए महत्वपूर्ण है, वही सारे क्वेश्चन इस वीडियो में मैंने रखे हैं। तो पहला क्वेश्चन है, ये आपका अपना ही चैनल success2u है, जबकि हम अपने चैनल का इंट्रोडक्शन करना तो भूल ही जाते हैं, लेकिन हम मेन क्वेश्चन पे ध्यान दिलाते हैं आप सभी को। इंट्रोडक्शन तो होता रहेगा, ठीक है, लेकिन ये आपका अपना ही चैनल success2u है, जान लीजिए। समाजवाद से क्या आशा है और इसके गुण दोष बताइए। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, काफ़ी बार परीक्षा में रिपीटेड है, इसलिए इसका उत्तर जानते हैं कि समाजवाद के उत्पादन के साधनों पर लोक सत्ता का नियंत्रण होता है। ध्यान से सुनेंगे, समाजवाद जो होता है, ठीक है, समाजवाद के उत्पादन के साधन जो होते हैं, कोई चीज़ मान लीजिए वो, अ, उत्पाद कर रहे हैं, कोई चीज़ वो बना रहे हैं, ठीक है, कोई फैक्ट्री है, कोई मॉल है, कोई मान लीजिए कोई भी चीज़ है, ठीक है, वो किसी भी चीज़ का उत्पादन कर रहा है, ठीक है, तो ठीक है, तो साधनों पर लोक सत्ता का नियंत्रण हो, होता है। इसके अंतर्गत आर्थिक प्रणालियों का संचालन एक समान योजना के अनुसार सरकारी तथा सामाजिक संस्थाओं द्वारा किया जाता है। आर्थिक प्रणाली का संचालन मतलब कि फाइनेंशियल रुपये पैसे, ठीक है, ये सब चीज़ें, ठीक है, इन सब चीज़ों का संचालन एक समान योजना के अनुसार सरकारी तथा सामाजिक संस्थाओं द्वारा किया जाता है तथा समस्त जो आर्थिक यानी फाइनेंशियल प्रोसेस क्रियाएं होती हैं निजी क्षेत्र में न रहकर सामाजिक क्षेत्र में रहती हैं, ठीक है। ये क्या होता है ना, इसमें निजी क्षेत्र में नहीं रहती, ये सामाजिक क्षेत्र में वर्क करती हैं। वहीं पर एक प्रमुख हमारे विद्वान हैं जिनका नाम है लुम्स तथा हॉट, इन्होंने कहा कि समाजवाद उस आंदोलन, अ, को बताता है जिसका उद्देश्य बड़े पैमाने पर उत्पादन में काम आने वाली समस्त प्राकृतिक तथा मनुष्यकृत उत्पादन संबंधी वस्तुओं का स्वामित्व तथा प्रबंध व्यक्तियों के स्थान पर संपूर्ण समाज के हाथों में देना होता है। ऐ-, ऐसा इसलिए किया जाता है कि बड़ी हु-, ठीक है, बढ़ी हुई राष्ट्रीय आय को समान रूप से इस प्रकार बांटा जा सके जिससे कि व्यक्ति के आर्थिक उत्साह को तथा उसके उपयोग और रोजगार चुनने की स्वतंत्रता को कोई विशेष हानि ना पाए, ठीक है, कोई हानि ना हो पाए या फिर ना हो, ठीक है। तो कहने का मतलब इसका ये है, किसी एक व्यक्ति के हाथ में इसका जो मतलब कि स्वामित्व है या मालिकाना हक है, किसी एक इंसान को ना देकर या फिर किसी व्यक्तियों के स्थान पर, अ, उसको ना रखकर बल्कि संपूर्ण जो समाज है उसके हाथों में देना होता है, ठीक है, सबके भल-, भले के लिए, ठीक है। तो इस प्रकार इसका उत्तर लिखेंगे। कई बार प्रश्न रिपीटेड है, इसलिए कुल मिला के क्वेश्चन महत्वपूर्ण। अगर उत्तर आपको ना समझ में आए मेरे द्वारा बताया तो आप इसको गूगल कर लेंगे, अपने अनुसार आप तैयार कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन बेसिक मैंने उत्तर आप सभी के समक्ष प्रस्तुत किया है ताकि एकदम सिंपल भाषा वाला, ता-, ताकि आप समझ पाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पूंजीवाद की विशेषताएं बताइए। ये भी काफ़ी बार क्वेश्चन रिपीटेड है तो इसको ध्यान रखेंगे। पूंजीवाद की कुछ प्रमुख विशेषताएं जैसे कि नंबर एक पे है संपत्ति पर निजी स्वामित्व, यानी कि कोई भी संपत्ति है उस पर आपका हक पूरा का पूरा, ठीक है। निजी स्वामित्व मतलब कि हमने कोई बिजनेस स्टार्ट किया तो हमारा उस पर क्या होगा, हम भाई स्वामी हैं, हमने तो स्टार्ट किया, हमारा जितना भी उसमें से पैसा है संपत्ति ऊपर हमारा पूरा हक है, निजी स्वामित्व, ठीक है। इसमें लिखेंगे कि पूंजीवाद व्यवस्था के अंतर्गत व्यक्ति अपनी संपत्ति का स्वयं स्वामी होता है, उसे अपनी संपत्ति के रख रखाव की पूर्ण स्वतंत्रता होती है, चाहे वो जितना खर्चा करे, चाहे जितना वो बचाए, चाहे जितना पैसा जहाँ पर रखे, ठीक है। प्रत्येक व्यक्ति अपनी संपत्ति को बेच सकता है, रख सकता है अथवा वह स्वेच्छानुसार मतलब कि अपने इच्छा के अनुसार उसका उपयोग कर सकता है। व्यक्तिगत संपत्ति पूंजीवाद की एक आधारभूत इकाई है, इसके अभाव में पूंजीवाद का कोई अस्तित्व नहीं होता। तो संपत्ति पर निजी स्वामित्व का मतलब आप लोग समझ गए होंगे कि इस पे आपका पूरा का पूरा हक है, कुछ भी करें, कहीं पर ले जाएं, कुछ भी खर्चा करें, कुछ भी खरीदें, ठीक है, आप पूरी तरह उसको उपयोग कर सकते हैं, चाहे लीगली चाहे इलीगली, वो आपका है, ठीक है। उत्तराधिकार ये भी एक विशेषता है, ठीक है, पूंजीवाद की, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न, मतलब कि महत्वपूर्ण प्रश्न के साथ साथ ये पूंजीवाद की विशेषता भी है और महत्वपूर्ण प्रश्न भी है। पूंजीवाद अर्थव्यवस्था में पिता की मृत्यु के पश्चात उसकी संपत्ति का स्वामी उसका पुत्र स्वतः ही बन जाता है, ठीक है, जिसको आप लोग बोलते नहीं कभी-कभी कोई किसी के घर में कोई एक्सपायर हो जाता है तो बोलते नहीं कि उत्तराधिकार बना के लाइए तभी आपकी जो पैसा है आपके बच्चे के नाम पे ट्रांसफ़र होगा, ठीक है, या फिर किसी के नाम ट्रांसफ़र कराना, तो वही उत्तराधिकार का अधिकार निजी संपत्ति पर स्वामित्व के अधिकार से भी महत्वपूर्ण है। यदि उत्तराधिकार की व्यवस्था को जीवित नहीं रखा गया तो पूंजीवाद समाप्त हो जाएगा, इसीलिए उत्तराधिकार जरूरी है, ठीक है। ये भी प्रमुख मतलब कि विशेषता और फीचर है या फिर प्रविष्टियाँ हैं। और प्रतियोगिता, ये भी प्रमुख पूंजीवाद की विशेषता। लाभ भावना, ये भी है, आप पढ़ लीजिएगा, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन। और उपभोक्ता की प्रभुसत्ता, ठीक है, मूल्य नियंत्रण, स्वचालित आर्थिक क्रियाएं, ये हैं कुछ पूंजीवाद की प्रमुख विशेषताएं जो कि आपको रट लेना है। कई बार परीक्षा में रिपीटेड है तो इस बार भी हंड्रेड परसेंट है आने के, तो ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सीमांत उपयोगिता जो कि हंड्रेड परसेंट आएगा ही आएगा। सीमांत उपयोगिता से जुड़े करीब करीब दो क्वेश्चन आपको पक्का देखने को मिलेंगे, तो ध्यान से इसको तैयार कर लेंगे, ठीक है। सीमांत उपयोगिता व कुल उपयोगिता में संबंध स्पष्ट कीजिए, ठीक है। तो सीमांत उपयोगिता जब उपभोग जब उपभोक्ता होता है किसी वस्तु की अनेक इकाइयों का उपभोग करता है तो उपभोग की जाने वाली अंतिम इकाई को सीमांत इकाई कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर एक मेन वर्ड है बार बार आता, उपभोग। उपभोग किसे कहते हैं? तो उपभोग जान लीजिए। उपभोग में मतलब ये होता है जो मनुष्य होता है, मानवीय जो चीज़ें, मानवीय इंसान होता है, उसकी जो सीमाएं हैं या फिर उसकी जो आवश्यकताएं हैं वो अनंत है, कोई लिमिट नहीं, वो चाहे जितना पाए जितना वो ले सकता है, वो जितना पाए जितना खर्च खर्च कर सकता है, ठीक है। तो कुल मिला के जो मानवीय आवश्यकताएं हैं वो अनंत हैं, इसका कोई अंत नहीं है, ठीक है।
और इन आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए या फिर संतुष्टि के लिए मनुष्य बहुत सारी सेवाओं और बहुत सारे वस्तुओं का उपयोग करता है, ठीक है, तो उसे ही उपयोग, उपभोग कहा जाता है, ठीक है। तो की जाने वाली अंतिम इकाई को सीमांत इकाई कहते हैं और इसी अंतिम इकाई से प्राप्त होने वाली उपयोगिता को सीमांत उपयोगिता कहते हैं। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न याद रखेंगे, ठीक है। और वहीं पर कुल उपयोगिता की परिभाषा सुन लीजिए। कुल उपयोगिता जब उपभोक्ता किसी वस्तु की, कोई उपभोक्ता जो सामान खरीदता है, ठीक है, और वो सेलिंग का काम करता है, ठीक है, किसी वस्तु की इकाई इकाइयों का उपभोग करता है, ठीक है, उसकी कोई सेवा है या फिर भाई उसका कोई भाई आपकी जो इच्छाएँ हैं वो अनंत तो हैं ही, आवश्यकताएँ भी अनंत हैं, तो उसकी पूर्ति के लिए, उसकी संतुष्टि के लिए आपको सेवाओं और वस्तुओं का प्रयोग करना पड़ता है, ठीक है, उसे उपयोग, ठीक है, उसी को उपभोग कह, कहते हैं। तो कई इकाइयों का उपयोग करता है, मतलब कई सारी वस्तुओं और कई सारे सेवाओं का वो उपभोग करता है, यानी कि प्राप्त करने की इच्छा रखता है, तब प्रत्येक इकाई से प्राप्त होने वाली सीमांत उपयोगिता का योग कुल उपयोगिता कहलाती है, ठीक है, उपयोगिता कहलाती है, याद रखेंगे। महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसका अंतर भी आप पढ़ लेंगे, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, आप अपने अनुसार भी तैयार कर सकते हैं, मेरे अनुसार यही परिभाषा है, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन कई बार आ चुका है। साम्य से क्या आशय है या फिर साम्य की परिभाषा दीजिए, ठीक है, और इसका अर्थ आप लोग लिखेंगे कि परिवर्तन की अनुपस्थिति, मतलब कि साम्य का अर्थ है परिवर्तन की अनुपस्थिति। एक फर्म संतुलन में तब, ठीक है, एक फर्म संतुलन में तब होगी जब वह अपने उत्पादन स्तर में वृद्धि अथवा कमी करने पर कुछ भी अतिरिक्त लाभ प्राप्त नहीं करती है। एक फर्म मतलब कि कोई भी एक ट्रस्ट है, कोई सोसाइटी है, कोई कंपनी है, ठीक है, वही बात हो रही है कि कोई कंपनी है या फर्म है, एक संतुलन में तब होगी, मतलब एक अच्छे ठीक है, लाभ में या फिर अच्छे मैनेजमेंट में तब होगी जब वो उत्पादन स्तर में वृद्धि होगी। मतलब कि जब वो कंपनी मान लीजिए कि ईंट ही है, मान लीजिए कोई फैक्ट्री है, मान लीजिए जहाँ पर ईंट का उत्पादन होता है भट्ठों से, ठीक है, तो उसका संतुलन तभी रहेगा जब उसके उत्पादन में यानी कि जो वो ईंट बना रही है उसमें वृद्धि होगी, ठीक है, अथवा कमी करने पर कुछ भी अतिरिक्त लाभ प्राप्त नहीं करती है, ठीक है, मतलब कि अगर मान लीजिए वो कम कर दे, ठीक है, तो वो अतिरिक्त ज़्यादा लाभ नहीं प्राप्त करती है, ठीक है, तब उसे साम्य कहेंगे। दूसरे शब्दों में संतुलन का बिंदु अधिकतम लाभ का बिंदु होता है। उत्पादन कर रही प्रत्येक फर्म का उद्देश्य होता है अधिकतम लाभ कमाना। तो भाई कोई भी कंपनी हो, कोई भी फैक्ट्री हो, उसका तो काम ही यही होता है कि भैया हम ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा कमाएँ, ज़्यादा से ज़्यादा लाभ कमाएँ, ठीक है। जिस बिंदु पर फर्म अधिकतम कमाएगी वह बिंदु उसके संतुलन का बिंदु होगा, मतलब कि जिस हिसाब से वो अधिक लाभ कमाएगी, ठीक है, उसके संतुलन का बिंदु वही होगा, याद रखेंगे। महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार आ चुका है, ध्यान रखेंगे। एकाधिकारी प्रतियोगिता की विशेषताएं, ये क्वेश्चन एक बार देखने को जरूर मिलेगा, तैयार कर लीजिएगा, आप अपने अनुसार इंटरनेट पे भी ढूंढ के पढ़ सकते हैं। पैमाने के प्रतिफल से क्या समझते हैं, ये भी कई बार आ चुका है, इसको भी तैयार कर सकते हैं, ठीक है।
ओके, अगला क्वेश्चन है मांग के नियम, जो कि गारंटी वाला क्वेश्चन आएगा ही आएगा, मांग के नियम, ठीक है, तथा मांग के लोच में अंतर, ये दोनों कॉमन क्वेश्चन जो कि हमेशा आते ही आते हैं, इनके बारे में जानते हैं और टॉप लेवल का, ठीक है। तो इसमें अंतर आपको ध्यान रखना, मांग का नियम यह नहीं बताता है कि किसी वस्तु की कीमत में परिवर्तन के फलस्वरूप उसकी मांग में कितना परिवर्तन होता है, क्योंकि मांग का नियम केवल एक गुणात्मक कथन है। दूसरे शब्दों में मांग का नियम कीमत परिवर्तन के कारण केवल मांग के परिवर्तन की दिशा को बताता है, ठीक है। वहीं पर मांग लोच अर्थशास्त्रियों द्वारा मांग के नियम को परिणात्मक कथन के रूप में प्रस्तुत करने का एक प्रयास है। दूसरे शब्दों में कहें तो मांग की लोच किसी वस्तु की कीमत परिवर्तन के सापेक्ष उसकी मांग में परिवर्तित होती है या फिर परिवर्तित हुई मात्रा को बताती है, जबकि अन्य जो बातें हैं वो समान रहती। इस प्रकार कीमत के परिवर्तन के फलस्वरूप मांग के प्रति क्रियात्मकता को मांग की लोच कहा जाता है। ये हेल्पफुल क्वेश्चन है, आप अपने अनुसार परिभाषा भी तैयार कर सकते हैं, लेकिन इस प्रश्न को जरूर तैयार करके जाएगा। मांग के नियम और मांग की लोच गारंटी वाला क्वेश्चन है, एक हज़ार परसेंट आएगा ही आएगा, ठीक है। चलिए, गिफिन विरोधाभास का वर्णन कीजिए, ये भी कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। बाजार तंत्र से आप क्या समझते हैं, ये भी कभी कभी आ जाता है, ठीक है, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा उपभोक्ता अधिवेश एवं उत्पादक अधिवेश का वर्णन कीजिए। ये भी क्वेश्चन कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप पढ़ भी सकते हैं और बाकी आपकी इच्छा तो आप इग्नोर भी कर सकते हैं। हमने दो मतलब कि इसमें वही सारे क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं जो लगातार पूछे जाते हैं परीक्षा में, और वो भी क्वेश्चन है जो कभी कभी मतलब कभी परीक्षा में पूछे जाते हैं लेकिन महत्वपूर्ण है। तो इसीलिए हमने सोचा कि भाई दो प्रकार के क्वेश्चन इंक्लूड किए जाएँ ताकि बाद में ये कहने का मौका न मिले कि सर आपने ये क्वेश्चन तो बताया ही नहीं और ये प्रश्न परीक्षा में पूछा गया है। तो हम अपना हंड्रेड परसेंट देने की कोशिश करते हैं और बाकी आप समझ सकते हैं कि ये तो परमात्मा ही जानता होगा कि कौन क्वेश्चन आएँगे, ठीक है। लगभग लगभग आंकड़ा जो होता है हमारा सही सटीक बैठता है, ठीक है। अवसर लागत ये भी कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। इस समय ज़्यादा समय न रहने के कारण सिर्फ हम आपको क्वेश्चन और उसका उत्तर प्रोवाइड करके उसको सिलेक्ट कराते हैं कि ये ये तैयार कर लीजिए। एक्सप्लेन करने का ज़्यादा समय रहता नहीं है, ठीक है, क्योंकि आप लोगों को मालूम लगातार परीक्षाएँ हो रही हैं, प्रेशर बहुत ज़्यादा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि सामाजिक कल्याण फलन से क्या आशय है, ठीक है। सामाजिक फलन से जुड़ा एक क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेगा हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ। जरूरी नहीं कि यही आए, लेकिन कोई ना क्वेश्चन जरूर आपकी परीक्षा में देखने को मिलेगा, ठीक है। सामाजिक कल्याण फलन के विचार को सर्वप्रथम प्रस्तुत करने का जो श्रेय है प्रोफेसर ठीक है बर्गसन को जाता है। इसके पश्चात इस सिद्धांत का विकास सैमुअल्सन, टिंटनर तथा एरो आदि अर्थशास्त्रियों द्वारा किया गया। इस विचारधारा के अंतर्गत कल्याण के अध्ययन में कुशलता तथा न्यायपूर्ण विवरण दोनों ही पक्षों पर ध्यान दिया गया है, ठीक है। इस बात को ध्यान रखेंगे, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, ठीक है। अगला है कि पूर्त से आप क्या समझते हैं, ठीक है। जैसे कोई चीज़ है तो उसकी भाई पूर्ति नहीं हो रही, जैसे कि मान लीजिए आपका घर बन रहा है तो घर में क्या होगा भाई, मान लीजिए कि दस ट्राली ईंट लगेंगे, ठीक है। तो आप पाँच ही लाएँगे तो फिर कहाँ पूरा होगा। तो उसी पूर्ति से क्या समझते हैं, उस पूर्ति के लिए बारे में क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। हमने तो एग्जाम्पल दिया, बाकी हर क्षेत्र में पूर्ति की आवश्यकता होती है और पूर्ति की परिभाषा प्रस्तुत है, तैयार कर लेंगे, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सीमांत उपयोगिता हास्य हास्य नियम की व्याख्या कीजिए। कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, लेकिन सीमांत उपयोगिता वाला क्वेश्चन जरूर आएगा, गारंटी वाला क्वेश्चन है, ठीक है। ओके, बाजार मूल्य एवं सामान्य मूल्य में अंतर बताइए। हार्ड लेवल का क्वेश्चन जो कि हमेशा आता है, इस बार भी आएगा। बाजार मूल्य वह मूल्य है जो बाजार में मांग और पूर्ति की शक्तियों के अस्थायी संतुलन द्वारा निर्धारित होता है। बाजार मूल्य दिन में कई बार परिवर्तित हो सकता है, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है, क्योंकि ये अस्थायी संतुलन बनते और बिगड़ते रहते हैं। क्योंकि अल्पकाल में अस्थायी क्षणिक एवं संकृतकालीन शक्तियाँ अधिक प्रभावशाली रहती हैं, इसलिए बाजार मूल्य अधिक समय तक अस्थायी मतलब कि एक ही रेट नहीं रह सकता, उसमें परिवर्तन हो सकता है, ठीक है। ये संतुलन बनते बिगड़ते रहते तो बाजार मूल्य के प्रचलन की अवधि क्षणिक भी हो सकती है, ठीक है। कहने का मतलब कि जिस हिसाब से मटेरियल रहेगा, जिस हिसाब से सामान रहेगा, उसी हिसाब से भाई जो कोई भी वस्तु है, सामान है, उसका रेट घटा बढ़ेगा। मान लीजिए कि कोई बाजार लगी, बाजार में बहुत सारी सब्जियाँ आ गई, ठीक है, तो क्या होगा, बाजार में जो सब्जियाँ उनका रेट डाउन हो जाएगा। और वहीं पर बाजार लगी हो और उसमें सब्जी जो बेचने वाले हों कम आ गए तो ठीक है, इसमें ये क्या होगा भैया, सब्जियों के जो दाम है वो सिंपल सी बात है कि बढ़ ही जाएँगे। तो इस प्रकार लिखेंगे। महत्वपूर्ण प्रश्न है, दोनों में समान अंतर पढ़ लेंगे। हाई लेवल का क्वेश्चन है, बिल्कुल एकदम आसान भाषा वाला हमने आप लोगों के समस्त उत्तर प्रस्तुत किया ताकि आपको पूरी तरह समझ में आ जाए। मांग के नियम की व्याख्या कीजिए, हंड्रेड परसेंट हमेशा आता है, तो इस बार भी उम्मीद पूरी है कि आएगा ही आएगा। अवसर लागत कभी कदार आता है, हमेशा नहीं आता, तो पढ़ भी सकते हैं, आपकी इच्छा है, इग्नोर भी कर सकते हैं बेशक। मांग की आय लोच, ये भी मतलब कि बीच बीच में आता रहता। मांग की आय लोच और मांग की लोच क्या है, ये दोनों क्वेश्चनों में से क्वेश्चन फंस जाएगा, हंड्रेड परसेंट श्योर है, तो दोनों को दोनों तैयार कर लेंगे, ठीक है। ओके, प्रतिनिधि फर्म से क्या तात्पर्य, ये कभी कदार आता है, आप पढ़ भी इग्नोर कर सकते हैं इसको क्योंकि ये बहुत कम आता है। सूक्ष्म अर्थव्यवस्था जिसको माइक्रो इकोनॉमिक्स बोला जाता है, आपके सब्जेक्ट यानी प्रश्न पत्र का ही नाम है, तो आएगा ही आएगा, सिंपल सा बात है। और सूक्ष्म अर्थव्यवस्था में हम अर्थशास्त्र का समग्र अध्ययन न करके अर्थव्यवस्था के विशिष्ट आर्थिक इकाइयों तथा व्यक्तिगत इकाइयों का अध्ययन करते हैं, ठीक है। इसके अंतर्गत एक उद्योग, वस्तु, एक फर्म, उपभोक्ता का अध्ययन किया जाता है। कोई फैक्ट्री है, कोई बिजनेस है, कोई वस्तु है, कोई फर्म है, ठीक है, इन सभी चीज़ों का अध्ययन किया जाता है सूक्ष्म अर्थव्यवस्था यानी कि माइक्रो इकोनॉमिक्स के अंतर्गत। प्रोफेसर चिम्बरलिन के अनुसार सूक्ष्म अर्थव्यवस्था पूर्णतः व्यक्तिगत व्याख्या पर आधारित है तथा इसका संबंध अंतः व्यक्तिगत संबंधों से होता है, मतलब कुल मिला के पर्सनल यानी कि व्यक्तिगत होता है, ठीक है। सूक्ष्म इकोनॉमिक्स जो कोई कंपनी हो, कोई फैक्ट्री हो, कोई वस्तु हो, कोई आपका बिजनेस हो, उससे संबंधित है। आर्थिक प्रणाली क्या है, ये भी हाई लेवल का क्वेश्चन कई बार परीक्षा में आ चुका है, तो इसको भी तैयार कर लेंगे आप सभी, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आर्थिक प्रणाली, ठीक है। और मांग को प्रभावित करने वाले कुछ एलिमेंट्स जो कि आपको तैयारी कर लेना है। कुछ एलिमेंट्स ये हैं, यानी कि तत्व है जनसंख्या का आकार एवं रचना, आय का वितरण, वस्तु की अपनी कीमत, ठीक है, संबंधित वस्तु की कीमत, कीमतें, उपभोक्ता की जो आय है, इनकम, ठीक है, कीमत परिवर्तन की संभावनाएँ, उपभोक्ता की रुचियों, प्राथमिकताएँ, ठीक है, व्यापार चक्र की अवस्था, बचत करने की प्रवृत्ति, संयुक्त मांग वाली वस्तुओं के मूल्य में परिवर्तन, ये सब हैं मांग को प्रभावित करने वाले एलिमेंट्स जो कि मैंने जहाँ तक जानकारी वहाँ तक एक कई बार परीक्षा में प्रश्न आ चुका है, तो इस बार भी उम्मीद है कि आएगा ही आएगा, ठीक है। तो इसी प्रकार आपको आपके एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। और फिलहाल मैंने आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सिलेक्ट करा दिए हैं ताकि आपका भी टाइम वेस्ट ना हो और आप अच्छे अपने एग्जाम की तैयारी धीरे धीरे करते रहें। और फिलहाल इस समय तो बहुत कम समय रहता, मैं आपको बार बार बता ही रहा हूँ लगातार, फिर भी हम आप लोगों के समस्त क्वेश्चन एंड आंसर वाली पीडीएफ वीडियो प्रस्तुत करते हैं ताकि आप एग्जाम में सफल हो। हमारा यही प्रयास है कि आप अच्छे से अच्छे नंबर लेकर आएँ बस, ठीक है। हम ये कभी नहीं चाहेंगे कि आप का जो रिजल्ट है वो, ठीक है, वो बहुत मतलब कि बेकार आए। हम यही चाहते हैं कि आपका अच्छा रिजल्ट आए, आप अच्छे से तैयारी करें और अच्छे से तैयार करके जाएँ, ठीक है, एग्जाम देने। और जिन भी छात्रों का एग्जाम है, ऑल the best, जय हिंद।